Namaskar doston, स्वागत है सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। और दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप starmaker पे अपने सॉन्ग्स को कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं, कौन-कौन से इफ़ेक्ट आपको रखने चाहिए सिंगिंग करते टाइम, कौन सा ईयरफोन आपको यूज़ करना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। अगर आपने इस वीडियो को देख लिया तो आपको सिंगिंग से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। तो वीडियो को ज़रा सा भी स्किप ना करना। अगर आपको भी इश्यू हो रहा है आपकी सिंगिंग को लेकर के, starmaker की सिंगिंग को लेकर के, इफ़ेक्ट्स को लेकर के, तो इस वीडियो पे कंप्लीट बने रहना। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, सब्सक्राइब वाला बटन दबा करके, और इस फैमिली का हिस्सा बन जाइए। और दोस्तों सबसे पहले मैं चला जाता हूँ सीधा अपने सिंगिंग प्रोफाइल पे, starmaker की प्रोफाइल पे, जहाँ मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पे एक सॉन्ग है। अब सॉन्ग जब आप क्यों करोगे, पहले आप सॉन्ग सर्च करोगे, उसके बाद क्यों करोगे। क्यों करने में आपको थ्री ऑप्शन दिख जाएगा, जिसमें आपको एक हुक का ऑप्शन दिखता है। हुक का मतलब ये हुआ कि आप किन लाइंस को, इसमें आपको कुछ लाइंस दे देगा, जिसमें आपको स्टार्ट एंड एंड का दो ऑप्शन दिखेगा। इसके बीच में ये जो दो लाइन बनी हुई है, इसके बीच में जो भी लाइंस आप रख दोगे ला करके, वही लाइंस आपको केवल सिंगिंग करने को चांस मिलेगा। जैसे अभी ये स्टार्ट एंड है, अगर मैं एंड को चाहूँ तो यहाँ तक कर दूँ, ठीक है, तो देखिए यहाँ तक आ गया। स्टार्ट को चाहूँ तो मैं ऊपर से खींच के ला के यहाँ से स्टार्ट कर दूँ, मतलब सॉन्ग के बीच में कहीं से भी चाहें तो स्टार्ट कर सकते हैं बहुत ही आराम से। अगर आप चाहते हैं कि केवल सॉन्ग की मैं इन लाइंस को गाऊं तो इन लाइंस के बीच में आप इसको स्टार्ट करके गा सकते हैं। तो ये तो बात हो गई हुक करने की। दूसरा हुआ सोलो। सोलो में दोस्तों आपको पूरा सॉन्ग जो है गाने को मिलेगा, मतलब आप अकेले गा सकते हो, सोलो में गा सकते हो। तो इसमें आपको किसी और की ज़रूरत नहीं है, आपको सिंग, सिंपल सिंगल ही गाना है। उसके बाद में आपको ऑप्शन दिख जाएगा डुएट का। तो डुएट में दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए सिंग पिंक लाइन या सिंग ब्लू लाइन, इनमें आपको कोई सी भी लाइन चूज़ कर लेनी है, चाहे वो पिंक गाना हो तो पिंक कर लीजिए, ब्लू गाना हो ब्लू कर लीजिए। आप गा के अपना सॉन्ग डुएट पोस्ट कर सकते हैं ऐसे ही। और कोई भी अगर आपके सॉन्ग को ज्वाइन करता है तो जैसे आपने सिंग पिंक पे कर दिया तो आपको केवल पिंक लाइंस गानी है और ये जो ब्लू वाला लाइन होगा इसको आपको छोड़ देना है। कोई भी सिंगर आपको ज्वाइन कर सकता है इस डुएट में जा करके, तो वो ये ब्लू लाइंस को कंप्लीट कर देगा और आपका सॉन्ग जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं इफ़ेक्ट्स की। तो दोस्तों जब आप इस पेज पे आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको इफ़ेक्ट का ऑप्शन दिखेगा। तो इफ़ेक्ट के ऑप्शन पे जब हम जाएंगे तो यहाँ पे देखिए कई सारे इफ़ेक्ट दिख रहे हैं, ठीक है। तो बहुत सारे मैंने देखा है लोग बताते हैं भाई ये इफ़ेक्ट लगा लो, वो इफ़ेक्ट लगा लो। देखिए ऐसा कुछ नहीं है, आपको अपने हिसाब से सेट करना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का जो माइक्रोफोन है, जो मतलब ईयरफोन है, वो अलग-अलग क्वालिटी में होता है। अभी आपके पास एक अच्छे क्वालिटी का ईयरफोन है तो आप नॉर्मल स्टूडियो या पार्टी में भी गा सकते हो। अगर आपके पास कोई ऐसा ईयरफोन है जिसमें थोड़ा सा वॉइस रफ आ रही है बहुत ज़्यादा, तो आप उसको अपने हिसाब से कस्टमाइज पे जाके यहाँ सारा कुछ रिवर्ब क्या है, रूम साइज़ क्या है, अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हो। इसमें कोई भी इफेक्ट मैं इसलिए रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि सारे लोगों का ईयरफोन अलग-अलग है। मैं रिकमेंड करता हूँ अगर आप starmaker पे सिंगिंग कर रहे हो तो आप सोनी की ईयरफोन्स यूज़ करिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा बेटर होते हैं। तो सोनी, सोनी ब्रांड के आप ईयरफोन यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा कॉस्टली ज़रूर होगा, बट दोस्तों उसमें आपकी वॉइस जो है बहुत ही ज़्यादा क्लियर आएगी, नॉइज़ कैंसलेशन का भी सपोर्ट मिल जाएगा। हालांकि starmaker में आपको इंटरनली भी नॉइज़ कैंसलेशन का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको EQ का ऑप्शन है, EQ में भी इसको आप चाहे अपने हिसाब से जो भी चाहे इसको लगा सकते हैं। तो मेन है आपका ये, इसको आप ज़्यादातर अगर आप गाना चाहें तो स्टूडियो में गाएं, स्टूडियो में अच्छी रिकॉर्डिंग आती है। वॉल्यूम में दोस्तों आपको क्या करना है, वॉइस जो है आपका वॉइस ध्यान रखना है कि वॉइस जो है थोड़ा सा आप, अगर आपकी वॉइस ज़्यादा लाउड आ रही है तो आपको वॉइस कम रखना है, थोड़ा सा म्यूज़िक ज़्यादा कर लेना है। अगर आपकी वॉइस स्लो आ रही है एकदम तो वॉइस को ज़्यादा कर लीजिए, म्यूज़िक थोड़ा सा अपने ईयरफोन के कैटेगरी के हिसाब से आप सेट कर लीजिए। दूसरा आपको ऑप्शन आपको दिखता है यहाँ पे एडजस्टमेंट का, तो ये है लेटेंसी सपोर्ट का, ये है वोकल को सेट करने का। बहुत सारे लोगों का इश्यू आता है कि भाई वॉइस उनकी आगे जा रही है, सॉन्ग का म्यूज़िक पीछे बज रहा है या म्यूज़िक आगे बढ़ी जा रही है, तो ये इसी वजह से आता है क्योंकि यहाँ पे आपने इसको एडजस्ट नहीं किया होता है और इसमें डिस्टर्बेंस आ जाती है। तो इसको आप ऑटो एडजस्ट पे क्लिक करके एडजस्ट कर सकते हो, लेकिन ध्यान रखना जब आप ईयरफोन निकाल दोगे तभी ये अपने आप ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर पाएगा और ऑटो एडजस्ट आपके वोकल्स को कर देगा। तो इसको आप, अगर आपके साथ ऐसा इश्यू आ रहा है तो इसको आप ऑटो एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों जब आप जाएंगे वॉल्यूम पे तो यहाँ पे एक डिनॉइज का ऑप्शन दिख रहा है। तो अगर आप किसी शोरगुल माहौल में हैं तो आप अपने हिसाब से नॉइज़ लगा सकते हैं, नॉइज़ कैंसलेशन। तो अगर आप एक शांत एरिया में अपना रिकॉर्डिंग कर रहे हो तो आपको ये डिनॉइज लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो इसको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों यही था कुछ starmaker के इफ़ेक्ट के बारे में और सिंगिंग से रिलेटेड वीडियो। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना और मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल। जय हिंद, वंदे मातरम।